दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel suno kahani horror के एक नए एपिसोड में। मेरा नाम है वीरेन और आज के एपिसोड में मैं आपके लिए लेकर आया हूं शेरलॉक होम्स की एक और बेहद ही दिलचस्प कहानी। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए कहानी शुरू करते हैं। शेरलॉक होम्स की निगाहें अपने सामने पड़े एक पत्र के ऊपर टिकी हुई थी। वो पत्र उसे उसके दोस्त हॉपकिंस ने भेजा था। हॉपकिंस पुलिस का एक होनहार इंस्पेक्टर था। हॉपकिंस पहले भी कई मुश्किल केसेस में शेरलॉक होम्स की मदद ले चुका था। शेरलॉक जानता था कि हॉपकिंस उसकी मदद के लिए सिर्फ तभी पूछता है जब वो अपने किसी केस में बहुत मुश्किल ढंग से फंस चुका होता है और वास्तव में उसे शेरलॉक होम्स की मदद की जरूरत होती है। हॉपकिंस खुद भी बहुत जीनियस था, लेकिन वो ये भी जानता था कि शेरलॉक होम्स जीनियसों का भी बाप है। उस पत्र में कुछ यूं लिखा था, एबी ग्रैंज, मार्शम, कैंट, समय दोपहर का तीन बजकर तीस minute. My dear Sherlock Holmes, मैं एक कत्ल के केस में उलझ गया हूं। कातिल पकड़ से बहुत दूर है। जिसका कत्ल हुआ है वो एक नामी गिरामी रईस व्यक्ति है। मेरी इज्जत दांव पर लगी है और पूरे मीडिया की निगाहें इस केस पर टिकी हुई हैं। पर मैंने घटनास्थल की अच्छे से घेराबंदी करवा दी है और तय किया है कि इस घेराबंदी को तब तक कोई नहीं तोड़ेगा जब तक तुम वहां पहुंचकर इस केस की तहकीकात ना कर लो। मैं नहीं चाहता कि किसी भी सबूत के साथ कोई छेड़खानी हो। तो क्या तुम अपने दोस्त की मदद के लिए आना चाहोगे शेरलॉक? तुम्हारे इंतजार में तुम्हारा दोस्त हॉपकिंस। हाँ, तो तुम्हारे दोस्त ने तुमसे मदद मांगी है, तो क्या तुम उसकी मदद के लिए जाओगे शेरलॉक? उस पत्र को पढ़ने के बाद वॉटसन ने शेरलॉक की आंखों में झांकते हुए कहा, हाँ बिल्कुल जाएंगे मेरे दोस्त। हॉपकिंस के साथ हमने अब तक करीब सात केसेस में काम किया है और उन सातों केसेस को हल करने में बहुत दिमाग खर्च हुआ था और इस तरह का हर एक केस मेरे दिमाग के लिए एक खुराक की तरह काम करता है। ऐसे केसेस मेरे दिमाग को पोषण देते हैं <laughs> इसलिए हम ज़रूर जाएंगे। तुम ये बताओ कि क्या तुम तैयार हो चलने के लिए? और उसके 20 मिनट बाद वो दोनों कैंट जाने वाली ट्रेन में बैठ चुके थे और फिर वहां से वो दोनों एक घोड़ा गाड़ी द्वारा अपनी मंजिल तक पहुंचे। वो एक बड़े से घर के सामने खड़े थे जिसके सामने एक बड़ा सा मजबूत गेट था। हॉपकिंस गेट पर ही खड़ा उन दोनों का इंतजार कर रहा था। उसने शेरलॉक और वॉटसन का गर्मजोशी से स्वागत किया और फिर उन दोनों को उस घर के अंदर लेकर गया। चाय कॉफी के दौरान हॉपकिंस ने बताना शुरू किया, शर्लॉक, जिसका कत्ल हुआ है वो शहर का एक नामी गिरामी व्यक्ति है। उसका नाम है ब्रेकनस्टॉल। दौलत और रुतबे में उसका कोई मुकाबला नहीं। हॉपकिंस शायद उस आदमी की और भी तारीफ करता, लेकिन शेरलॉक होम्स ने उसे बीच में ही टोक दिया। शेरलॉक बोला, देखो मेरे दोस्त, अमीर हो या गरीब, मरने के बाद किसी को भी रेशम का कफन नहीं उड़ाया जाता। उसकी दुनिया एक ताबूत और एक कब्र में ही सिमट जाती है। अगर जीते जी उसके कर्म अच्छे हों तो ही दुनिया उसे याद रखती है। बस जिंदगी का यही सच है। हॉपकिंस शेरलॉक का इशारा समझ गया था। वो समझ गया था कि शेरलॉक असली मुद्दे की बात करना चाहता है, इसलिए हॉपकिंस ने उसे बताना शुरू किया। शेरलॉक, मुझे शक है कि मिस्टर ब्रैकेनस्टॉल को तीन लोगों के एक कुख्यात गैंग ने मारा है। उसकी मौत लोहे के एक बेलचे के वार से हुई है, जिसका इस्तेमाल अक्सर कोयले को आग में डालने के लिए किया जाता है। इस घटना से उसकी पत्नी बेहद सदमे में है। शेरलॉक इन तीन लोगों के गैंग के कारनामों से अच्छी तरह वाकिफ था। एक आदमी अपने दो बेटों के साथ इस गैंग को चलाता था। वो सभी खूंखार डकैत थे। खून खराबा उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। ये गैंग पुलिस के लिए भी काफी समय से सरदर्द बना हुआ था। हॉपकिंस उन्हें उसी समय मिसेस ब्रेकनस्टॉल के पास लेकर गया। मिसेस ब्रेकनस्टॉल एक अधेड़ उम्र की महिला थी, लेकिन काफी खूबसूरत थी। जिस समय शेरलॉक और वॉटसन कमरे में दाखिल हुए, उस समय मिसेस ब्रैकनस्टॉल गुमसुम उदास एक कुर्सी में बैठी हुई थी। हॉपकिंस ने उन लोगों का आपस में परिचय कराया। उसके बाद उसने मिसेस ब्रैकनस्टॉल को पूरी घटना का ब्यौरा देने को कहा। मिसेस ब्रैकनस्टॉल ने अपनी बड़ी बड़ी आंखों से डॉक्टर वॉटसन और शेरलॉक होम्स को घूरा और फिर बताना शुरू किया। वो रात करीब दस बजे के आसपास का समय रहा होगा। उस वक्त मैं एक किताब पढ़ रही थी और मेरे पति ऊपर कमरे में सो रहे थे। घर के सभी नौकर भी अपने अपने कमरों में सोने के लिए जा चुके थे। वो रात के करीब ग्यारह बज रहे होंगे जब मैं उठी। मेरी निगाहें नींद से बोझिल हो रही थी। मैंने किताब बंद करके एक तरफ रखी और फिर सोने जाने से पहले एक नज़र मैंने अपने आसपास डाली। अब मेरा मतलब है जैसे आमतौर पर सभी घरों की औरतें करती हैं, यानी कि ये चेक करना कि घर के सारे खिड़की दरवाजे अच्छी तरह से बंद कर दिए गए हैं कि नहीं। मेरे हाथ में एक जलती हुई मोमबत्ती थी। मैंने देखा कि एक खिड़की खुली हुई थी। मैं उस खिड़की की ओर गई और फिर जैसे ही मैं खिड़की बंद करने वाली थी, उसी वक्त मेरी नज़र खिड़की से बाहर की तरफ गई और मैंने बाहर तीन लोगों को खड़े देखा।
उनमें से एक जो उम्र में बड़ा दिखाई दे रहा था, वो अंदर आने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसे देखते ही चीखने के लिए मुंह खोला ही था कि तभी उनमें से एक आदमी स्प्रिंग की तरह उछला और खिड़की से अंदर आकर उसने मेरी गर्दन दबोच ली। मेरी चीख मेरे गले के अंदर ही घुट कर रह गई थी। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी और ख़ुद को उसकी पकड़ से छुड़ाने के लिए मैं छटपटाने लगी थी और उसी छटपटाहट में एक कुर्सी को धक्का लगा और वो कुर्सी नीचे गिर गई और उसकी वजह से बहुत ज़ोर से आवाज़ हुई। तब तक बाकी के दोनों आदमी भी अंदर आ चुके थे। जिसने मुझे जकड़ कर रखा हुआ था उसने गुस्से में आकर एक ज़ोरदार तमाचा मेरे मुंह में जड़ दिया, जिससे मैं दूर फर्श पर जा गिरी और मेरी आंखों के आगे अंधेरा सा छाने लगा और ऐसा लगा जैसे मैं होश खोने लगी हूँ। लेकिन मैं पूरी तरह से बेहोश नहीं हुई थी। मैं देख पा रही थी कि वो तीनों मुझे कुर्सी से बांध रहे थे, लेकिन मैं उनका मुकाबला करने की हालत में नहीं थी। उन्होंने मेरे मुंह में एक कपड़ा ठूस दिया। मैं बहुत बुरी तरह से डरी हुई थी और तभी मैंने अपने पति को उधर आते हुए देखा। शायद उन्हें भी कुछ गड़बड़ होने का अंदेशा हो चुका था। उनके हाथ में एक भारी छड़ी थी। उन तीनों आदमियों को देखकर उन्होंने उस छड़ी से उन तीनों पर वार करना चाहा, मगर उन तीनों आदमियों के बल के सामने मेरे पति की एक न चली। उन तीनों में से एक आदमी ने वहीं फायर प्लेस में से एक बेलचा उठाया और मेरे पति के सिर पर जोर से वार कर दिया। बेलचे का वो वार इतना खतरनाक और जोरदार था कि मेरे देखते ही देखते वो फर्श पर गिर गए और मेरी आंखों के सामने छटपटाते हुए उन्होंने अपना दम तोड़ दिया। डर और आतंक से मेरा बुरा हाल था। मुझे ये डर था कि वो लोग अब मुझे भी मार डालेंगे। मैं चाह कर भी चीख नहीं सकती थी। वो सब देखकर मेरा दिमाग चकराने लगा था और फिर शायद मैं कुछ पल के लिए बेहोश हो गई। जब कुछ देर बाद मुझे होश आया तब मैंने देखा कि वो तीनों आदमी अभी भी उसी कमरे में मौजूद थे। उनके डर से मैं वैसे ही बिना हिले डुले पड़ी रही। वो तीनों कमरे में से कीमती सामान बटोरने लगे। उन्हें शराब की एक कीमती बोतल भी मिल गई थी। उन्होंने वो बोतल उठाई और उसे देखकर वो तीनों बहुत खुश हुए। वो तीनों इतने बेखौफ थे कि उन्होंने उसी वक्त वो शराब की बोतल खोली और वहीं पर पीना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने गिलास खाली किए और फिर उसी खिड़की से बाहर निकल गए। उन तीनों के जाने के बाद मैंने किसी तरह से अपने मुंह से वो ठूसा हुआ कपड़ा बाहर निकाला और उसके बाद मैं मदद के लिए चिल्लाने लगी। मेरी चीख सुनकर मेरे घर के नौकर दौड़े हुए आए और फिर उन्होंने मेरी रस्सियां खोलकर मुझे आज़ाद किया और फिर उसके बाद पुलिस को सूचना दी गई।
मिसेस ब्रेकनस्टॉल की कहानी सुनने के बाद शर्लॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन उस कमरे में गए जिस कमरे में वो पूरी घटना घटी थी। शर्लॉक ने देखा टेबल में तीन गिलास अभी भी रखे हुए थे। जिस बेलचे से वार किया गया था, शर्लॉक ने उस बेलचे को अच्छे से देखा। बेलचे का वो वार इतना जोरदार और घातक था कि उस बेलचे का एक कोना टेढ़ा हो गया था। शेरलॉक ने टेबल में रखे हुए उन तीनों गिलासों को भी अच्छे से देखा जिनमें उन तीनों आदमियों ने शराब पी थी। शेरलॉक ने उन तीनों गिलासों को एक एक करके सूंघा और पाया कि तीनों गिलासों के बजाय सिर्फ दो ही गिलासों में शराब पी गई थी। और तब शेरलॉक ने इंस्पेक्टर हॉपकिंस से सवाल किया, इंस्पेक्टर हॉपकिंस, क्या मिसेस ब्रैकेनस्टॉल ने तीनों आदमियों को शराब पीते हुए देखा था? इंस्पेक्टर हॉपकिंस बोला, हाँ, उसने तुम्हारे सामने ही तो कहा था कि उसने तीनों आदमियों को देखा था। हम्म, तो अब सवाल यह है कि उन तीनों आदमियों ने मिसेस ब्रैकेनस्टॉल को क्यों जिंदा छोड़ दिया, जबकि मिसेस ब्रैकेनस्टॉल ने उन तीनों का चेहरा देख लिया था और वो उनको पहचान सकते थे क्योंकि वो उस जुर्म की चश्मदीद गवाह थी। फिर क्या वजह रही होगी कि उन तीनों ने मिसेस ब्रैकेनस्टॉल को छोड़ दिया? इंस्पेक्टर हॉपकिंस बोला, हाँ, मिसेस ब्रैकेनस्टॉल ने बताया तो था कि वो बेहोशी का नाटक करके कुर्सी में पड़ी रही और शायद उसे बेहोश देखकर वो तीनों आदमी उसे छोड़कर वहां से चले गए। उसके बाद शर्लॉक होम्स ने घर के नौकरों से बात करने की इच्छा जताई। घर के नौकरों को मिसेस ब्रैकेनस्टॉल के सामने लिविंग रूम में बुलाया गया। उनमें से एक अधेड़ सी दिखने वाली नौकरानी टेरेसा ने बताया, सर, वो बहुत ही भयानक पल थे। मैडम की चीख सुनकर सबसे पहले मैं वहां पहुंची थी। जब मैंने मैडम को कुर्सी में बंधा हुआ पाया तो सबसे पहले मैंने उनकी रस्सियों को खोलकर उन्हें आज़ाद किया और फिर पुलिस को सूचना दी गई। शर्लॉक ने पूछा, अच्छा टेरेसा, क्या तुमने भी बंगले के बाहर कुछ लोगों को खड़े देखा था? टेरेसा ने कहा, हाँ, मैंने कुछ लोगों को बाहर खड़े देखा था, पर मैंने सोचा कि वो ऐसे ही खड़े होंगे, बाहर तो कोई भी खड़ा हो सकता है। उस समय मुझे उन तीनों पर किसी भी तरह का शक नहीं हुआ। तभी अचानक शर्लॉक होम्स की नजर मिसेस ब्रैकेनस्टॉल की कलाई की तरफ गई। मिसेस ब्रैकेनस्टॉल की आस्तीन थोड़ी सी ऊपर की तरफ सरक गई थी, जिस वजह से मिसेस ब्रैकेनस्टॉल की बाह में एक घाव नजर आ रहा था। शर्लॉक ने मिसेस ब्रैकेनस्टॉल की कलाई की तरफ इशारा करते हुए कहा, अब आपको ये चोट शायद कल रात को ही लगी होगी। मिसेस ब्रैकेनस्टॉल ने जवाब दिया, अब आपका मतलब है कि उन तीनों बदमाशों के कारण? जी नहीं, मैं आपको बता दूं कि ऐसा नहीं है। ये चोट मुझे मेरे पति ने दी है। शर्लॉक ने हैरानी से पूछा, अब क्या मतलब है आपका? तब मिसेस ब्रैकेनस्टॉल बोली, मेरे पति एक अच्छे इंसान थे, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक शराब उनके हलक से नीचे नहीं उतर जाती थी। पीने के बाद उन्हें बिल्कुल होश नहीं रहता था। वो बिल्कुल जंगली हो जाते थे। उनके गुस्से की हद ये थी कि एक बार शराब के नशे में उन्होंने बड़ी ही निर्दयता के साथ अपने कुत्ते को जिंदा जला दिया था। हमारे पड़ोसी भी इस बात को जानते हैं और सारे नौकर भी। बाहर वालों को हमारे घर से सिर्फ चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देती थी, मगर उन्हें यह नहीं मालूम था कि घर के अंदर किसके साथ क्या हो रहा है। शर्लॉक होम्स बोला, ओह, क्या आप मुझे वो जगह दिखा सकती हैं जहां अंदर आने से पहले आपने उन तीनों को खड़े देखा था? मिसेस ब्रेकनस्टॉल उन्हें वहां लेकर गई। शेरलॉक ने डाइनिंग रूम की कुर्सी के पास वो रस्सी पड़ी हुई देखी, जिस रस्सी से मिसेस ब्रेकनस्टॉल के बयान के मुताबिक उन्हें बांधा गया था। सहसा शर्लॉक होम्स ने इंस्पेक्टर हॉपकिंस से पूछा, अब हॉपकिंस, क्या सच में इस कमरे की सारी चीजें घटना के बाद से वैसी की वैसी ही पड़ी हुई हैं? इंस्पेक्टर हॉपकिंस विश्वास के साथ बोला, हाँ बेशक, ये सब मेरी सख्त निगरानी में है। शर्लॉक बोला, अच्छा तो फिर ये रस्सी उन्हें कहां से मिली? हॉपकिंस बोला, अब रस्सी उन्होंने खिड़की में टंगे पर्दों में से तोड़ी होगी। इन रस्सियों का प्रयोग खिड़कियों के पर्दों को खोलने और बंद करने के लिए किया जाता है। ये वही रस्सी है। ये सुनते ही शेरलॉक एकदम सीधा खड़ा हो गया, मानो जैसे वापस जाने के लिए तैयार हो गया हो। शेरलॉक बोला, हम्म, तुम्हारा कहना एकदम ठीक है हॉपकिंस। ये काम उन तीनों बदमाशों का ही है। तुम उन्हें ढूंढकर गिरफ्तार कर सकते हो। हमारा काम खत्म हुआ और अब हम चलते हैं। इतना कहकर शेरलॉक ने हॉपकिंस से हाथ मिलाया और डॉक्टर वॉटसन के साथ उस घर से बाहर निकल गया। इंस्पेक्टर हॉपकिंस हैरानी से उन्हें जाता हुआ देख रहा था। दोनों ने वापसी का टिकट लिया और ट्रेन में बैठ गए। डॉक्टर वॉटसन का दिमाग चक्कर खा रहा था। ऐसा पहली बार हुआ था कि शर्लॉक होम्स ने कत्ल की जगह में जाकर भी कुछ नहीं किया। ऐसा पहली बार हुआ था कि उसने पुलिस की बनाई हुई थ्योरी को सही मान लिया था। अगर इस केस में ऐसी कोई बात नहीं थी तो फिर हॉपकिंस ने शेरलॉक को बुलाया ही क्यों था? ये सोच सोचकर डॉक्टर वॉटसन की बुद्धि चकरा रही थी। और फिर जब ट्रेन चलने लगी तो शर्लॉक होम्स ने डॉक्टर वॉटसन का हाथ पकड़ा और दोनों ट्रेन से नीचे उतर गए। अब ये देखकर डॉक्टर वॉटसन का मुंह खुला का खुला रह गया। आखिर शेरलॉक के दिमाग में चल क्या रहा है, ये सोचकर उसकी बुद्धि फिर से चक्कर खा गई।
डॉक्टर वॉटसन शेरलॉक से बोला, अब शेरलॉक ट्रेन से नीचे गिराओगे क्या? अरे नहीं मेरे दोस्त, मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ा हुआ है, तुम नीचे नहीं गिरोगे। शेरलॉक ने कहा, असल में हम अभी कहीं नहीं जा रहे। डॉक्टर वॉटसन ने हैरानी से पूछा, अब क्या मतलब है तुम्हारा? शेरलॉक ने कहा, क्या तुम्हारे मन में कोई सवाल नहीं खड़े हो रहे वॉटसन? डॉक्टर वॉटसन बोला, हाँ सवाल तो बहुत खड़े हो रहे हैं, मगर मैं जानता हूं जो तुमने सोचा है सही सोचा होगा। शेरलॉक बोला, हाँ मेरे हिसाब से अभी केस खत्म नहीं हुआ है वॉटसन। वॉटसन बोला, तो फिर तुमने वहां हॉपकिंस से क्यों कहा कि हमारा काम खत्म हो गया है? शेरलॉक बोला, ऐसा कहना जरूरी था वॉटसन, ताकि हकीकत से पर्दा हटाया जा सके। वॉटसन बोला, तो फिर क्या कत्ल उन तीनों बदमाशों ने नहीं किया है? शेरलॉक बोला, अब ये मैंने नहीं कहा, बस मुझे मेरे कुछ सवालों के जवाब सही नहीं मिले और जो जवाब मिले उनमें झूठ की पूरी पूरी गुंजाइश है। जहां झूठ होता है वहां झूठ के पर्दों को हटाकर सच को सामने लाना मेरा काम है। तो फिर यह हॉपकिंस से छुपाने की क्या जरूरत थी शेरलॉक? डॉक्टर वॉटसन की हैरानी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। शेरलॉक बोला, अब मैं सभी को यह दिखाना चाहता था कि मैंने उन सभी की कहानियों पर विश्वास कर लिया है। डॉक्टर वॉटसन बोला, और वो कुछ सवाल क्या हैं जिनके जवाब तुम्हें अभी तक मिले नहीं हैं? देखो वॉटसन, मिसेस ब्रैकेनस्टॉल ने बताया था कि उन्होंने तीनों आदमियों को शराब पीते हुए देखा था। हाँ, देखा तो उसने था, मगर फर्क यह है कि उसने उन तीनों को शराब पीते हुए देखा था। डॉक्टर वॉटसन हैरानी से बोला, अब क्या मतलब है तुम्हारा? शेरलॉक बोला, जब मैंने उन तीनों गिलासों को सूंघ कर देखा तब मुझे सिर्फ दो ही गिलासों में शराब की गंध मिली। तीसरे गिलास में किसी भी तरह की कोई गंध नहीं थी। इसका मतलब साफ था कि तीसरे गिलास में शराब डाली ही नहीं गई थी, जबकि मिसेस ब्रैकेनस्टॉल ने तीनों ही लोगों को शराब पीते हुए देखने की बात कही थी। इसका साफ मतलब यही है कि वो झूठ बोल रही हैं। डॉक्टर वॉटसन बोला, अब उसके पति का कत्ल हुआ है और वो झूठ बोल रही है, अब ऐसा क्यों? तब शर्लक होम्स बोला, बस यही पता लगाना है कि वहां तीसरे गिलास की जरूरत ही क्यों थी जब शराब पीने वाले सिर्फ दो ही लोग थे। वो आखिर ऐसे बयान क्यों दे रही है जो हत्यारे के पक्ष में जा रहे हैं? क्या वो नहीं चाहती कि कातिल पकड़ा जाए? तुम्हें याद होगा वॉटसन, मैंने एक बार पहले भी कहा था कि किसी भी केस में जब तक एक भी सवाल का जवाब अधूरा रहता है तो समझो कि केस में कहीं कुछ छूट गया है। इसीलिए उस वक्त मैं वहां से चला आया ताकि बिखरी हुई कड़ियों को जोड़ सकूं। मैं जानता हूं इंस्पेक्टर हॉपकिंस के ऊपर सर ब्रेकनस्टॉल के रुतबे का बड़ा प्रभाव है। शायद वो मुझे सख्ती से पूछताछ करने नहीं देता या उस पर ऐतराज करता। इसीलिए अब मैं बाकी की इन्वेस्टिगेशन हॉपकिंस के जाने के बाद करना चाहता था।
कुछ देर बाद उन्होंने वापस कैंट जाने के लिए एक टैक्सी पकड़ी और करीब आधे घंटे के बाद वो दोनों ब्रैकनस्टॉल के बंगले के सामने खड़े थे। उन दोनों को अंदर जाने से रोका नहीं गया। हॉपकिंस सच में वहां नहीं था, वो जा चुका था। शेरलॉक वापस घटनास्थल पर पहुंचा और उसने एक बार फिर से बड़ी ही बारीकी से घटनास्थल का मुआयना किया। उसने उस कुर्सी को भी बारीकी से देखा जिस कुर्सी के ऊपर मिसेस ब्रैकनस्टॉल को बांधा गया था। यहां तक कि उसने उन रस्सियों की गांठों का भी अच्छे से मुआयना किया जिससे मिसेस ब्रैकनस्टॉल को बांधा गया था। तो तुम्हें कुछ मिला शेरलॉक? डॉक्टर वॉटसन ने पूछा। शेरलॉक बोला, हाँ बिल्कुल मिला। मुझे मिसेस ब्रैकनस्टॉल का एक और झूठ मिला है। मिसेस ब्रैकनस्टॉल ने बताया था कि हत्यारों ने पर्दे की रस्सियों को खींचकर तोड़ा था, जबकि रस्सी को खींचकर नहीं तोड़ा गया था, बल्कि चाकू से काट कर निकाला गया था। और यहां पर यह देखो, शेरलॉक ने कुर्सी की सीट की तरफ इशारा करते हुए कहा। वॉटसन बोला, अब ये क्या है शेरलॉक? कुर्सी पर खून की एक बूंद, शेरलॉक ने जवाब दिया। पर यह खून है किसका? वॉटसन ने पूछा। सवाल यह नहीं है वॉटसन कि यह खून की बूंद है किसकी, सवाल यह है कि यह खून की बूंद यहां आई कैसे? वॉटसन बोला, अब शायद कत्ल के वक्त यह बूंद उछलकर यहां आ गई होगी। शेरलॉक ने कहा, नहीं, यह मुमकिन नहीं है वॉटसन, क्योंकि जिस वक्त कत्ल हो रहा था उस वक्त कुर्सी पर मिसेस ब्रैकनस्टॉल बंधी हुई थी। अगर खून की बूंद उछलकर आती तो मिसेस ब्रैकनस्टॉल के ऊपर गिरती, ना कि इस कुर्सी की सीट पर। ओह, ये बात तो मैंने सोची ही नहीं, डॉक्टर वॉटसन बोला। इससे तो मिसेस ब्रैकनस्टॉल का झूठ और भी पक्का हो जाता है और यह भी साबित होता है कि उसकी नौकरानी टेरेसा भी मिसेस ब्रैकनस्टॉल का साथ दे रही है। टेरेसा हकीकत को जानती है, लेकिन वो ब्रैकनस्टॉल की पुरानी और वफादार नौकरानी है। तो इसका मतलब है कि तुम्हारी शक की सुई इन दोनों के ऊपर ही घूम रही है। सही कहा ना मैंने? डॉक्टर वॉटसन ने कहा। हम्म, शेरलॉक बोला। अब एक काम करते हैं, टेरेसा को बुलाकर उससे पूछताछ करते हैं। थोड़ी देर में टेरेसा शेरलॉक होम्स के सामने आई और शेरलॉक होम्स ने टेरेसा से कहा, अब देखो टेरेसा, मैं अच्छे से जानता हूं कि मिस्टर ब्रैकनस्टॉल बहुत गुस्से वाले आदमी थे। उन्हें इंसान की कद्र नहीं थी। यदि ऐसा है तो उन्होंने कभी ना कभी तुम्हारी भी बेइज्जती की होगी। जो इंसान अपनी पत्नी की इज्जत नहीं करता उसके लिए तुम्हारी भला क्या औकात रही होगी। मुझे तुमसे और तुम्हारी मालकिन से हमदर्दी है। मैं जानना चाहता हूं कि तुम्हारी मालकिन की मुलाकात तुम्हारे मालिक से कब और कैसे हुई थी।
टेरेसा कुछ देर चुपचाप खड़ी रही। उसके चेहरे पर मायूसी छाई हुई थी और फिर वो बोली, जी हाँ शर्लक होम्स, वो शख्स इंसान कहलाने लायक नहीं था। मालकिन की मुलाकात मालिक से करीब 18 महीने पहले हुई थी, जब हम एक शिप से लंदन आ रहे थे। शेरलॉक ने पूछा, क्या मैं उस शिप का नाम और यात्रा की तारीख जान सकता हूं? टेरेसा दिमाग में जोर डालते हुए सोचने लगी और फिर बोली, अब शर्लक होम्स, शिप का नाम तो मुझे अच्छे से याद नहीं, पर कुछ गिलबर्ट ऐसा कुछ था, और डेट तो मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है। ओह, कोई बात नहीं, शर्लक होम्स बोला। वैसे मेरे ख्याल से उस यात्रा में तुम्हारा मालिक तुम्हारी मालकिन के साथ हर वक्त रहा होगा। टेरेसा बोली, अब जी नहीं, यात्रा के पूरे दौरान तो वहां पर उनके साथ शिप का फर्स्ट ऑफिसर था, जिसने पूरी यात्रा के दौरान हमारा बहुत ख्याल रखा था। तुम्हें उसका नाम याद है? शेरलॉक ने पूछा। टेरेसा बोली, हाँ, उस ऑफिसर का नाम जैक क्रॉकर था। शेरलॉक बोला, ओके, तो इसका मतलब है कि मिस्टर ब्रैकनस्टॉल भी उसी शिप में साथ में यात्रा कर रहे थे और किसी दौरान उनकी मुलाकात तुम्हारी मालकिन से हो गई। क्या ऐसा ही हुआ था? टेरेसा बोली, जी नहीं, वो तो यहां लंदन में मिले थे। बातें करते हुए दोनों शेरलॉक और टेरेसा मिसेस ब्रैकनस्टॉल के पास आ गए। मिसेस ब्रैकनस्टॉल शर्लक होम्स को वापस देखकर चौंक पड़ी और फिर बोली, क्या कुछ पूछताछ बाकी रह गई थी मिस्टर होम्स? नहीं मिसेस ब्रैकनस्टॉल, शेरलॉक ने कहा, दरअसल मैं यहां सच की तलाश में आया हूं और मैं चाहता हूं कि आप पूरी तरह से सच बोलें। मिसेस ब्रैकनस्टॉल बोली, तो क्या मिस्टर होम्स आपको ऐसा लगता है कि मैंने अब तक झूठ बोला है? शेरलॉक बोला, अगर आपने झूठ नहीं बोला मिसेस ब्रैकनस्टॉल, तो क्या यहां बिखरे पड़े सारे सबूत झूठ बोल रहे हैं? मिसेस ब्रैकनस्टॉल बोली, आप कहना क्या चाहते हैं मिस्टर होम्स? शेरलॉक बोला, मैं कहना नहीं, सच सुनना चाहता हूं, वो सच जो आप कहने से बच रही हैं मिसेस ब्रैकनस्टॉल। क्या आप मुझ पे ही शक कर रहे हैं मिस्टर होम्स? मिसेस ब्रैकनस्टॉल ने बोला। तो शर्लक होम्स ने जवाब दिया, आप शक करने की वजह पैदा कर रही हैं मिसेस ब्रैकनस्टॉल। अच्छा होगा कि आप सब कुछ सच सच बताएं। शर्लक होम्स के स्वर अब सख्त हो गए थे। तभी टेरेसा बीच में बोल पड़ी, मिस्टर होम्स, आपको किसी औरत से बात करने की तमीज नहीं है। आप भूल रहे हैं कि अभी अभी इनके पति की मौत हुई है। ये अभी उस सदमे से बाहर नहीं निकल पाई हैं और आप इनके जख्मों पर नमक छिड़क रहे हैं। हम्म, ठीक है, कड़े स्वर में शर्लक होम्स ने ऐसा कहा और फिर डॉक्टर वॉटसन के साथ वो कमरे से बाहर निकल गया और फिर वो दोनों उस घर से बाहर निकल आए। घर से बाहर निकलने पर उन्होंने कुछ दूरी पर एक तालाब देखा जिसका पानी अत्यधिक ठंड के कारण जम सा चुका था।
शर्लॉक होम्स ने एक कागज में कुछ लिखा और उसे लॉज कीपर के हवाले कर दिया और उससे कहा, जल्दी इस नोट को इंस्पेक्टर हॉपकिंस तक पहुंचा दो। उसके बाद शर्लॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन लंच करने के लिए एक रेस्टोरेंट में पहुंच गए। लंच करने के बाद वो दोनों एक शिपिंग कंपनी में गए और उसके बाद वापस इंस्पेक्टर हॉपकिंस के पास। इंस्पेक्टर हॉपकिंस ने जब शर्लॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन को देखा तो वो चौंक कर बोला, कमाल है, आप दोनों अभी तक गए नहीं, मुझे तो लगा केस खत्म हो चुका है। हॉपकिंस आगे बोला, वैसे उन तीनों बदमाशों की तलाश में मैंने पुलिस को लगा दिया था और मुझे पता चला कि घटना के वक्त वो तीनों बदमाश न्यूयॉर्क की जेल में थे। तो फिर मैं इसी उधेड़बुन में लगा हुआ था कि आखिर कत्ल किया किसने, और फिर जब कत्ल उन तीनों ने नहीं किया तो तुम केस को सॉल्व हुआ मानकर क्यों चले गए। तभी मुझे तुम्हारा नोट मिला जिसमें तुमने मुझे तालाब की छानबीन करने को कहा। तालाब की खोजबीन करने के बाद मैं तुम्हारे वापस लौटने की वजह भी समझ गया। आखिर तुम्हें कैसे पता चला कि घर से गायब हुई सारी कीमती चीजें वहां उस तालाब में मिलेंगी? देखो हॉपकिंस, शर्लॉक ने उसको समझाते हुए कहा, हॉपकिंस अगर कुछ चोरी हुआ है तो इन्वेस्टिगेशन करते समय इस बात पर ध्यान देना भी जरूरी है कि जिसे चोर कहा जा रहा है असल में उसने चोरी की भी है या नहीं। ये तुम्हें कैसे पता चला? हॉपकिंस ने हैरानी से पूछा। शर्लॉक ने कहा, थोड़ी देर में तुम सब कुछ जान जाओगे हॉपकिंस, जब छह कौ के रहस्य खुलेंगे। छह कौ के रहस्य? क्या मतलब है तुम्हारा? ये छह कौ की गुत्थी क्या है? हॉपकिंस ने हैरानी से पूछा। शर्लॉक बोला, एक पुलिस वाला होकर इतने मतलब पूछना अच्छी बात नहीं है हॉपकिंस। हॉपकिंस बोला, अरे तुम बताओ तो सही, छह कौ का क्या मतलब है? शर्लॉक ने हंसते हुए जवाब दिया, <laughs> छह कौ का मतलब है कौन, क्या, क्यों, कब, कहां और कैसे। अगर इन छह कौ के जवाब मिल जाएं तो केस सॉल्व करने में काफी मदद मिलती है। हॉपकिंस ने अपने माथे पर हाथ रखते हुए कहा, शर्लॉक तुम्हारी ये सारी बातें तो दिमाग को घुमाकर रख देती हैं। शर्लॉक बोला, ज्यादा परेशान मत हो हॉपकिंस, कुछ देर में कातिल हमारे सामने होगा और फिर सारी गुत्थियां अपने आप ही सुलझ जाएंगी। कुछ देर में एक लंबे कद काठी वाला आदमी कमरे में घुसा। उसने शिप के कैप्टन वाली वर्दी पहनी हुई थी। आते ही उस आदमी ने कहा, मेरा नाम जैक क्रॉकर है मिस्टर होम्स। मेरी शिपिंग कंपनी ने बताया था कि आप मुझसे मिलना चाहते हैं, इसीलिए मैं आपसे मिलने आया हूं। बताइए, आपको मुझसे क्या काम था? शर्लॉक बोला, जी हां, हमने ही आपकी शिपिंग कंपनी में यह मैसेज छोड़ा था। हम चाहते थे कि आपको दी बॉस शिप का कैप्टन बनने की मुबारकबाद दे ही दी जाए। जैक क्रॉकर हैरानी से बोला, लेकिन मैं तो आपको नहीं जानता।
शैलॉक बोला, लेकिन हम आपको बहुत अच्छे से जानते हैं मिस्टर क्रॉकर, और हम ये भी जानते हैं मिस्टर क्रॉकर कि कल रात मिस्टर ब्रेकनस्टॉल के साथ क्या, क्यों और कैसे हुआ। इसलिए सच को छुपाने से अब आपको कुछ हासिल नहीं होने वाला। इसलिए जो कुछ भी आप छुपाने की कोशिश कर रहे हैं वो हमें बता दीजिए। जैक क्रॉकर ने बेचैनी से पहलू बदला। उसका चेहरा उतर चुका था। वो समझ गया था कि उसका खेल खत्म हो चुका है। उसने धीमे स्वर में कहा, मेरी मुलाकात मिस मैरी फेजर से उनकी यात्रा के दौरान शिप में हुई थी। शैलॉक बोला, हाँ हाँ, तुम बोलते जाओ, मैं जानता हूं कि मिस मैरी फेजर ही मिसेस ब्रैकनस्टॉल है। जैक क्रॉकर ने आगे बोलना शुरू किया, मिसेस मैरी फेजर को देखते ही मैं अपना दिल हार गया था। पहली नजर का प्यार, उसे भुलाना नामुमकिन था। उस वक्त मैरी ने मुझ पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। हालांकि उस यात्रा के दौरान हम अच्छे दोस्त बन गए थे। उसके शिप से जाने के बाद भी मैं उसकी बातें और उसको भुला नहीं पा रहा था। मैं कैसे भी करके उससे मिलना चाहता था। लंदन पहुंचकर मैंने उसके घर का पता लगाया और उससे मिलने उसके घर पहुंच गया। मैं जानता था कि उसकी शादी हो चुकी है, पर मैं किसी भी हालत में उससे मिलना चाहता था। मैं उसके घर की खिड़की के बाहर उसका इंतजार करता रहा। काफी देर बाद वो कमरे में आई। उसे देखकर मैं भी कमरे में आ गया। मुझे देखकर वो हैरान रह गई। उसने मुझे अपने पति की हैवानियत के बारे में बताया। वो उस घर में बहुत परेशान थी। उसका पति बिल्कुल जानवर था। वो उसको बुरी तरह से पीटता था। मैरी अपने पति से नफरत नहीं कर सकती थी क्योंकि वो उसका पति था। मैरी ने मुझे वहां से चले जाने के लिए कहा, इसलिए मेरे पास अब वहां रुकने का कोई कारण नहीं था। मैं उसे छोड़कर जाना तो नहीं चाहता था, लेकिन मैं उसकी किस्मत के साथ नहीं लड़ सकता था। मैं वहां से निकल ही रहा था कि तभी उसका पति वहां आ गया और उसने हम दोनों को देख लिया। मैरी को मेरे साथ देखते ही वो आग बबूला हो उठा और मैरी को मारने के लिए उसकी तरफ लपका। उसने हाथ में पकड़ी छड़ी से मैरी के ऊपर वार किया। उस छड़ी के वार से मैरी की कलाई घायल हो गई। उस वक्त उसका पति गुस्से से एकदम पागल हो चुका था। फिर उसने मुझे मारने के लिए अपनी छड़ी उठाई। मेरी समझ में कुछ नहीं आया। मुझे पास ही फायरप्लेस में वो बेलचा रखा हुआ दिखाई दिया। अगर मैं उस वक्त उस बेलचे से उस आदमी को नहीं मारता तो शायद वो हम दोनों को अपनी छड़ी से मार डालता। इत्तेफाक से बेलचे की एक चोट से ही उसकी मौत हो गई। मैरी और मैं बुरी तरह से घबरा गए थे। मैरी नहीं चाहती थी कि इस केस में फंसकर मैं अपनी जिंदगी बर्बाद कर दूं। तब उसी की जिद में हमने टेरेसा को अपने साथ मिला लिया और एक मनगढ़ंत कहानी बनाई। हम दोनों ने थोड़ी थोड़ी वाइन पी।
मैंने लंदन के उन तीन कुख्यात बदमाशों के बारे में सुन रखा था। तब हमने इस घटना को लूटपाट की वारदात दिखाने की कोशिश की और वहां पर तीन गिलास रख दिए। बस यही मेरी कहानी है। उसके चुप होते ही शर्लक होम्स बोला, दरअसल तुम्हारी कहानी जानने के लिए ही मैं तुम्हारी शिपिंग कंपनी गया था। कुर्सी पर बंधी हुई रस्सी की गांठ देखकर ही मैं समझ गया था कि यह काम उन तीन बदमाशों का नहीं है, क्योंकि समुद्र में काम करने वाले नाविक ही कुछ खास किस्म की गांठें लगाते हैं और वो तुम थे, क्योंकि तुम्हारा संबंध मिसेस ब्रैकनस्टॉल से भी था। और हां, अगर तुम शातिर चोर होते तो फिर सारी कीमती चीजें तालाब में नहीं फेंक जाते। जमे हुए तालाब का कुछ हिस्सा टूटा हुआ देखकर मुझे तभी शक हो गया था कि चोरी किया हुआ सारा कीमती सामान वहीं फेंका गया है। और फिर उसके बाद सारी कड़ियों को जोड़कर नतीजे पर पहुंचना कोई मुश्किल काम नहीं था। शेरलॉक ने अपनी बात खत्म की तो फिर जैक क्रॉकर धीमी आवाज में बोला, मैं अपना गुनाह कबूल करता हूं मिस्टर होम्स। शेरलॉक बोला, मैं जानता हूं मिस्टर क्रॉकर, आपने जो कुछ भी किया वो अपने बचाव में किया। कोर्ट हमेशा इन बातों को ध्यान में रखती है कि जुर्म किन हालातों में हुआ है। हम उम्मीद करते हैं कि इंस्पेक्टर हॉपकिंस इस केस में आपकी पूरी मदद करेंगे। इतना कहकर शेरलॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन वहां से बाहर निकल गए। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे चैनल में इसी तरह की कई और दिलचस्प कहानियां हैं, उन्हें भी ज़रूर सुनिएगा। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।